हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हम लोगों ने लास्ट क्लास में कॉन्टिन्यूटी का टॉपिक शुरू किया था और हमने उसका एक क्वेश्चन भी करके देखा, जिसमें हमने ये देखा कि एक बेसिक रूल का इस्तेमाल करके हम लोग कॉन्टिन्यूटी और डिसकॉन्टिन्यूटी के कंसेप्ट को पूरा कर सकते हैं। और मैंने क्या बताया था भाई, कॉन्टिन्यूटी क्या है? जो आपके लिमिट को एग्जिस्ट कर जाए वो कॉन्टिन्यूटी, और जो आपके लिमिट को एग्जिस्ट ना करे वो क्या होगा, डिसकॉन्टिन्यूटी। तो हमें इसी के बारे में आगे पढ़ाई करनी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स हमने अटेम्प्ट किया था और क्वेश्चन नंबर सेवन मुझे कराना है, लेकिन उसके लिए थोड़ा वेट कीजिए। पहले मैं आपको छोटे-छोटे क्वेश्चन करा देता हूं ताकि आपको पूरा जो इसके, इसका फिगर है वो पूरी तरीके से क्लियर हो जाए। फिर मैं सेवंथ क्वेश्चन पे आऊंगा जो कि डबल वाले हैं, ठीक है। तो हम पहले सिंगल लिमिट वाले करते हैं, देन डबल लिमिट वाले करेंगे। तो प्यारे बच्चों, आपके लिए सेवंथ क्वेश्चन हाजिर है कि आपके पास एक फंक्शन दिया गया है और फंक्शन आपको दिया गया है, सॉरी सेवंथ नहीं एट्थ है बच्चों, सॉरी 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 एट्थ है कि mod x upon x, condition क्या दी गई है, if x is not equal to zero, और कह रहा है कि वैल्यू जीरो होगी if x is is equal to zero. तो प्यारे बच्चों, हमें इसको सॉल्व करना है। अब आपको अगर अपनी इलेवेंथ क्लास याद है तो थोड़ा सा मैंने आपको कुछ इसके बारे में जानकारी दी थी कि अगर कोई वैल्यू किसी के इक्वल नहीं है तो इसका मतलब क्या होता है, या तो वो उस वैल्यू से बड़ी होगी या तो वो उस वैल्यू से छोटी होगी। यही कंडीशन पढ़ के चल रहे थे हम लोग। चलिए तो सॉल्व करेंगे जरा। सबसे पहले हम लोग एल एच एल के लिए, एल एच एल मतलब when x is less than zero, zero के से छोटा क्यों लेंगे हम, क्योंकि एल एच एल का मतलब जो भी नंबर दिया है उसके लेफ्ट साइड में जाना है। और आपको पता ही है कि नंबर लाइन पे जब भी हम लोग किसी वैल्यू से लेफ्ट जाते हैं तो हमेशा वैल्यू कम होती है, डिक्रीज होती है, जबकि किसी भी वैल्यू से राइट साइड में जाएंगे तो वैल्यू ऑलवेज क्या होगी, इंक्रीज। किस पर, नंबर लाइन पर। किस पर, नंबर लाइन पर। तो हमने बच्चों x ले लिया लेस देन जीरो। चलिए अब क्या है, less than zero limit x tend to zero minus f of x, limit x tend to zero minus, और बच्चों f of x zero minus मतलब लेस देन के लिए वैल्यू ये है, ये है। Now let करेंगे बच्चों, आपको पता ही है कि जब हम माइनस वाला हिसाब किताब करते हैं तो x बराबर जीरो माइनस एच ले लेंगे। तो बच्चों असल में बचेगा क्या, माइनस का h। It means अगर मैं x extend to zero minus, it means यहां अगर मैं जीरो रख दूं तो क्या होगा भाई, भाई जीरो को माइनस दे दो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। तो यानी अगर x भी जीरो है तो h भी क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा। चलिए नाउ अब हम क्या करेंगे, लिमिट जो है x हटा के क्या पुट करेंगे, h का जीरो।
और जहाँ पर x है उसकी जगह पे क्या पुट करेंगे, जल्दी बोलो, माइनस का h, माइनस का h। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों आपको बहुत अच्छे से एक बात क्लियर है कि अगर मोड के अंदर माइनस का नंबर होता है तो वो बाहर निकल के प्लस का हो जाता है। H से h कैंसिल आउट, तो क्या बनेगा बच्चों, वो वो बनेगा limit h x tend to minus one, ठीक है, और माइनस वन की लिमिट क्या होती है, माइनस वन ही होती है, ठीक है। तो यानी इसका भाई आंसर कितना आ गया, माइनस वन। अच्छा अब, अब now R H L, right hand limit. तो बच्चों राइट हैंड लिमिट क्या है, when x is greater than zero, when x is greater than zero, ठीक है बच्चों। अच्छा अब आपको अच्छे से पता है ग्रेटर देन जीरो का मतलब हम वैल्यू प्लस की तरफ चलेंगे, प्लस मींस हम वैल्यू आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे प्लस का मतलब ये नहीं है कि ये वैल्यू प्लस की है, यहाँ पे प्लस का मतलब है कि आप राइट साइड में जा रहे हो वैल्यू इंक्रीज करने के लिए, और माइनस का मतलब क्या है कि वैल्यू डिक्रीज करने के लिए जा रहे हो, ठीक है। एफ ऑफ एक्स, और ये बनेगा आपका limit x tend to zero plus, और एफ ऑफ एक्स यानी ग्रेटर देन के लिए भी यही सेम फंक्शन रहेगा, हाँ कि ना। चलिए आगे देखते हैं। नाउ प्यारे बच्चों अब क्या लेट करके चलेंगे हम, x is equal to zero plus h, क्योंकि आगे बढ़ रहे हैं ना भाई, इंक्रीज तो तभी होगा जब प्लस करेंगे। तो बच्चों ये तो यही रह गया x is equal to h। अब पुट करेंगे, क्या पुट करेंगे, x tend to zero, यहां जीरो रखोगे तो h ऑब्वियस सी बात है क्या आ जाएगा, जीरो। नाउ अब बच्चों आपको करना क्या है कि आप x की जगह h एक्सटेंड तक आएँगे, कौन से एक्सटेंड तक आएँगे, h एक्सटेंड तक आएँगे, और वहाँ पर x की जगह पे क्या पुट कर देंगे, h। अब जरा ध्यान से देखिए बच्चों, मोड से बाहर निकल के भी ये क्या रहेगा, प्लस का ही रहेगा, और h, h से h कट गया one, it means limit h extends to zero one, तो ये तो आंसर क्या आएगा, वन। तो बच्चों मैंने क्या देखा कि left hand limit minus one आ रहा है और राइट हैंड लिमिट वन आ रहा है, तो इसका मतलब मैं देख रहा हूं कि L H L is not equal to R H L. तो आप क्या कहोगे, so the limit is not exist, therefore, therefore this function, this function is discontinuous, discontinuous. चलो पल्ले पड़ा करके देखो, करो बच्चों।
उम्मीद करता हूं नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। चलिए तो प्यारे बच्चों, अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते रहे, बढ़ते हैं, ठीक है। और अब हम कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस करके देखते हैं। अब एक इसी टाइप का सेम क्वेश्चन आपके सामने करा रहा हूं मैं अभी, सेम यही क्वेश्चन है, बस उसके कुछ टर्म्स बदल दिए गए हैं, ठीक है, कुछ टर्म्स बदल दिए गए हैं। जैसे मैं बताता हूं क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन है बच्चों सेम यही है, सेम यही है, एफ ऑफ एक्स टर्म बदल दिया गया, एक्स अपॉन में mod x, x is not equal to zero और माइनस वन वैल्यू आएगी जब इक्वल टू जीरो होगा, जब इक्वल टू क्या होगा, जीरो होगा। सॉरी सॉरी, ये दिया हुआ है कि x is not equal to वो less than zero, x is greater than and equal to zero, ये कंडीशन है, ठीक है। चलो ये कंडीशन दी है और आपको क्या करना है, प्रूफ करना है। तो भाई ये बच्चों सबसे पहले आपको पता ही है एल एच एल, ठीक है ना, when x is less than zero, तो x is less than जब जीरो लेंगे भाई तो हम क्या करेंगे, x extend to कहां तक, zero minus f of x, फिर limit x tend to zero minus f of x, यानी लेस देन वैल्यू ले रहे हैं हम, और फंक्शन तो आपको पता ही है कौन सा रहेगा लेस देन के लिए, लेस देन के सामने जो फंक्शन है वही रखेंगे हम, ठीक है। अब क्या करेंगे, लेट करेंगे कि x बराबर होगा जीरो माइनस एच, तो x बराबर माइनस एच आ जाएगा। पुट करेंगे x tend to zero, तो ऑब्वियस सी बात है h भी कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक। नाउ तो बच्चों limit h extend to zero, x की जगह पे माइनस एच पुट कर देंगे, तो limit h extend to zero minus h तो माइनस एच ही रहेगा, मोड से बाहर निकल के प्लस बन जाएगा, h से h cut गया, limit h extend to zero minus one, तो आंसर क्या आ गया, माइनस वन। ये आ गया आपका आंसर किसका, एल एच एल का। किसका आंसर आ गया, एल एच एल का, ठीक है। अब किसकी बारी है, आर एच एल की। अब किसकी बारी है, आर एच एल की। Now R H L when x is greater than zero, when x is greater than zero, तो limit x tend to zero plus f of x is equal to limit x tend to zero plus, हाँ भाई f ऑफ x यानी जीरो से ग्रेटर, भाई जीरो से ग्रेटर के लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, पहले ही हमें वैल्यू दे रखी है कितनी, माइनस वन, पहले ही हमें वैल्यू कितनी दे रखी है, माइनस वन, तो आगे करने की कुछ जरूरत ही नहीं है, ठीक है। तो देखो आप क्या देख रहे हो कि एल एच एल बराबर किसके आ गया, आर एच एल के। जब एल एच एल बराबर आर एच एल के आ चुका है, सो हम एक काम करते हैं, when x is greater is equal to zero, यानी एक बार लेस देन लेके देखा तब भी माइनस वन आया, ग्रेटर लेके देखा तब भी माइनस वन आया, क्यों, कहां से आया, पहले ही दिया हुआ है। और जब हम इक्वल टू ले रहे हैं, इक्वल टू ले रहे हैं तब भी आंसर क्या आ रहा है, तब भी आंसर माइनस वन आ रहा है। अच्छा देखो अब मैंने इस पे ना प्लस लगाया ना माइनस लगाया, क्यों, क्योंकि इसने खुद बोला है कि x किसके बराबर है, जीरो के, इसलिए ना ही प्लस लगाने की जरूरत है ना ही माइनस लगाने की जरूरत है। तो हमने क्या देखा, so limit x tend to zero minus f of x is equal to limit x tends to zero plus f of x is equal to limit x tend to zero f of x. तीनों के तीनों आपस में क्या आ गए, बराबर आ गए, क्योंकि तीनों की वैल्यू कितनी है, तीनों की वैल्यू कितनी है, minus one. So this limit is exist, exist and, uh, therefore, therefore this function, this function is continuous. समझ में आई बच्चों कि कब कॉन्टिन्यूअस होगा और कब डिसकंटिन्यूअस? तो कॉन्टिन्यूअस तब होता है जब क्या हो, तीनों के तीनों चीजें आपस में इक्वल आ जाएं, ठीक है। नोट कर लो,
की प्रक्रिया अब पूरे देश में शुरू हो गई है। ऐसे में अपने घरों से बाहर का क्लीन क्लींजिंग बहुत आवश्यक हो। फेस कवर या मास्क ध्यान रहे कि मुंह और नाक अच्छी तरह से ढके रहें।
नोट कर लो।
सार्वजनिक स्थानों पर कम से कम दो गज की दूरी रखें। हाथ और साफ संबंधी स्वच्छता का पालन करें। याद रखें, छोटी सी लापरवाही भी भारी पड़ सकती है। खांसी, बुखार या सांस लेने में कठिनाई होने पर तुरंत राज्य हेल्पलाइन या राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर एक शून्य सात पाँच पर संपर्क करें। भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। आप जिस व्यक्ति को कॉल
चलो बच्चों देखो जरा,
दे रही है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें। The person you are calling is not answering. Please try later.
हम्म, अब कौन सा करा दें? अब जैसे दसवां तो आप खुद ही कर सकते हो, मैं आपको करवाता हूँ ग्यारहवां, इलेवेंथ कराता हूँ। अच्छा आपको इलेवेंथ में आपको फंक्शन दिया हुआ है एक्स क्यूब माइनस थ्री और कह रहा भाई if x is less than and equal to two, ठीक है, और x square plus one if x is greater than one, ठीक है। चलो देखो जरा, नाउ आपको करना क्या है, L H L, L H L when x is, sorry one नहीं है बच्चों, यहाँ टू है, when x is less than two, when x is less than two, क्योंकि बच्चों लिमिट क्या चल रही है, लिमिट चल रही है टू, लिमिट क्या चल रही है बच्चों टू। जब लिमिट प्यारे बच्चों टू चल रही है तो हम यहाँ पे लेस देन और ग्रेटर देन का कंसेप्ट भी किसके हिसाब से लेंगे, टू के हिसाब से। अगर लिमिट वन चलेगी तो लेस देन और ग्रेटर देन का केस किसके हिसाब से, वन के हिसाब से। फाइव चलेगा तो फाइव के हिसाब से, टेन चलेगा तो टेन के हिसाब से, ठीक है। चलिए अब when x is less than two, तो अब हम क्या करेंगे बच्चों, एल एच एल तो हमने ले ही लिया है। नाउ अब हम क्या करने जा रहे हैं, लिमिट x tend to two के ऊपर माइनस, ये टू के ऊपर माइनस लेने का मतलब क्या है बच्चों, कि मैं दो से लेस वैल्यू ले रहा हूं, दो से पीछे की वैल्यू ले रहा हूं, छोटी वैल्यू की तरफ जा रहा हूं, और एफ एक्स यानी एफ ऑफ एक्स, तो बच्चों मुझे दो से छोटे के लिए फंक्शन क्या दिया गया है, एक्स क्यूब माइनस थ्री, क्या दिया गया है, x cube minus three. Now अब आप यहाँ पे लेट कीजिए, आपको पता है लेस देन के लिए x is equal to less किससे करना है, टू से पीछे जाना है, किससे पीछे जाना है, टू से पीछे, तो टू माइनस एच लूंगा। और आपको पता ही है कि अब एच की जितनी भी वैल्यू लेते चले जाओगे आप, वो अपने आप दो से छोटी होती चली जाएगी। चाहे तो ट्राई करके देख लो, एच की वैल्यू वन लो, देखो टू माइनस वन, वन, दो से छोटी है कि नहीं। आप यहाँ पे एच की वैल्यू टू ले लो, टू माइनस टू जीरो, बताओ टू से छोटी है कि नहीं। आप यहाँ पे एच की वैल्यू दस ले लो, दो माइनस दस माइनस का आठ, दो से छोटा है कि नहीं, बिल्कुल है। यानी आप कोई भी वैल्यू लोगे अपने आप कहाँ आ जाओगे, दो से पीछे आ जाओगे नंबर लाइन पे। चलिए तो x कहाँ तक एक्सटेंड कर रहा है, टू, तो टू से टू कटेगा, h अपने आप कहाँ तक एक्सटेंड करेगा बच्चों, जीरो तक। जब यहाँ पे टू रख दोगे तो h अपने आप कहाँ पे आ जाएगा, जीरो पर, ये पुट करने पे आया। नाउ अब क्या करेंगे, limit h x tend to zero और जहाँ पर भी x है उसकी जगह पर क्या पुट कर दोगे, टू माइनस एच। अब देखो इसके ऊपर क्यूब था तो इस पे भी क्यूब आ जाएगा, माइनस का h, माइनस का h। अब आपको करना क्या है, अब आपको इसे ओपन करना है, a माइनस बी का होल क्यूब। तो जहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे सारे बच्चे बहुत होशियार हैं और वो इस फॉर्मूले को बहुत प्यार से जानते होंगे। A माइनस बी का whole cube, a cube minus b cube minus three a square b plus three a b square. सभी बच्चों से मैं बिल्कुल सहमत रहूँ ना कि हाँ आपको आता है ये। हाँ जी, खोलिए इसको, क्या बनेगा, eight minus h cube minus two two, two का स्क्वायर फोर थ्री जा ट्वेल्व एच, और ये बन जाएगा प्लस थ्री, थ्री टू जा six h square minus h. ठीक है, अब आप जरा इसको सॉल्व करेंगे, h extend to zero, eight minus h cube बारह, ये सॉरी प्लस का सिक्स एच स्क्वायर बारह एच माइनस एच माइनस का तेरह एच। बस जहाँ जहाँ पर एच है वहाँ पे क्या पुट कर दोगे, जीरो। जहाँ जहाँ पर एच है उसकी लिमिट क्या पुट कर दोगे, जीरो। तो ये बनेगा आपका एट माइनस जीरो का क्यूब प्लस सिक्स जीरो का स्क्वायर माइनस तेरह और ये जीरो। तो ये तो सारा जीरो बन गया, तो आपका आंसर कितना आ गया भाई, एट आ गया। किसका, एल एच एल का। एल एच एल का क्या आ गया भाई आंसर, एट। नाउ अब किसके लिए जाओगे आप, now when x is greater than two, और ये आपको पता ही है किसके लिए होता है, आर एच एल के लिए। किसके लिए होता है, R H L, left right hand limit के लिए। तो आपको पता ही है right hand limit x extend to क्या, टू प्लस, यानी आगे की तरफ बढ़ेंगे। किसकी तरफ बढ़ेंगे, आगे की तरफ, टू प्लस। हाँ भाई, दो से ग्रेटर के लिए फंक्शन क्या दिया गया है, एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो चलिए लेट करते हैं, लेट करेंगे x बराबर टू प्लस एच। क्यों लिया बच्चों मैंने टू प्लस एच, कि अब यहाँ पे h की वैल्यू कुछ भी पुट करेंगे अपने आप वो क्या हो जाएगा, टू से ग्रेटर होता चला जाएगा। ठीक है, चलिए अब ये मत कहना जीरो पुट कर दे तो, अरे भाई जीरो पुट करोगे तो फंक्शन यहाँ पे बना के दिखा ही रहा हूँ जीरो के लिए तो। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे x टेंड टू कितना है, टू, तो टू से टू कट जाएगा, अपने आप h कहाँ तक एक्सटेंड करेगा, जीरो तक। नाउ अब क्या करना है कि limit h extend to zero और जहाँ पर भी आपको x दिखाई दे रहा है वहाँ पे टू प्लस एच पुट कर दो, इसके ऊपर स्क्वायर है तो इस पे भी आ जाएगा। चलिए हर बच्चा हमारा होनहार है, वो इसको ओपन करना चाहता है। A प्लस बी का होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर एच का square plus two a b, तो क्या बन गया, limit h extend to zero, दो दूनी चार, h का स्क्वायर टू टू जा फोर एच प्लस वन। तो प्यारे बच्चों जो लिमिट बनी वो क्या बनी, h square four h four और वन फाइव। लिमिट पुट कर दो, लिमिट पुट कर दो, h का square zero, four h zero plus five, तो सब कुछ जीरो हो गया, बचा फाइव। तो हमने क्या देखा कि L H L is not equal to R H L, तो बस this function is not sorry, this limit is not exist, therefore this function is discontinuous. करो, this function is discontinuous. कीजिए बच्चों कीजिए। चलिए बच्चों उम्मीद करता हूं आपने नोट कर लिया होगा। देखिए, देखिए बच्चों, अब क्वेश्चन नंबर प्यारे बच्चों टेन आप कर सकते हैं, ट्वेल्व आप कर सकते हैं, थर्टीन आप कर सकते हैं, ठीक है, फोर्टीन रहने दो, फिफ्टीन रहने दो, सिक्सटीन भी रहने दो, ठीक है। हाँ ये करा देता हूँ, सेवनटीन, सेवनटीन्थ करा देता हूँ, ये देख लो। वैसे ही बच्चों आप टेंशन मत लो, बुक के क्वेश्चन इतने नहीं आते जितने आपके एम एल अग्रवाल से आते हैं। तो अभी इसको कराने के बाद एनसीईआरटी से एक बार करा लूं, उसके बाद एम एल अग्रवाल से जब कराऊंगा तब देखना, तब और मजा आएगा। ये तो समझ लो इनके आने के, ये तो सिर्फ आपको मैं बेसिक करा रहा हूं, ठीक है, जिनके आने के चांसेस ना के बराबर है बिल्कुल, ठीक है।
आए हैं कभी, लेकिन इस टाइप के तो मैंने आज तक देखे नहीं पिछले कई सालों में, ठीक है, पिछले कई सालों में मैंने ये क्वेश्चंस नहीं देखे हैं। हाँ, बुक से के वाले क्वेश्चन आए हुए हैं, बाकी तो कोई क्वेश्चन मैंने अभी तक देखा नहीं, तो इसलिए अभी फिलहाल बस मैं आपको बेसिक करा रहा हूँ तो इसलिए करा देता हूँ। Question number 17, f of x a x plus b, a x plus, sorry b नहीं है 1 है, a x plus 1 if x is less than and equal to 3, और अगला फंक्शन है b x plus, b x plus 3 if x is greater than 3, ठीक है, ग्रेटर देन 3। चलिए नाउ अब मैं क्या करूँगा बच्चों, एल एच एल के लिए सॉल्व करूँगा। When x is less than 3, हाँ जी, limit x tend to 3 minus f of x, ठीक है, तो बच्चों limit x tend to 3 minus less than के लिए वैल्यू क्या लूँगा मैं, ए एक्स प्लस 1, यहाँ पे लेट करेंगे x is equal to 3 minus h, क्योंकि मुझे अब 3 से छोटी वैल्यू चाहिए, सही बात है। अच्छा तो मैं पुट करने जा रहा हूँ बच्चों, x tend to 3 minus 3 put करूँगा, 3 से 3 cancel, h x tend to 0। Now तो बच्चों limit h x tend to 0 a x की वैल्यू क्या पुट करूँगा मैं बच्चों, 3 माइनस एच, ठीक है, प्लस 1। अब आपको अच्छे से पता ही है limit h x tend to 0, multiply करो अंदर, या नहीं भी करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, डायरेक्ट आप एच भी पुट कर सकते हो। तो ये बन जाएगा क्या भाई, अगर मान लो डायरेक्ट आप एच की वैल्यू पुट करते हो तो ये बनेगा three, three minus zero plus one, और ये क्या बन जाएगा थ्री ए, क्योंकि जीरो तो खत्म हो गया, प्लस वन। तो आपका आंसर क्या आया, थ्री ए प्लस वन। आपका आंसर क्या आया, थ्री ए प्लस वन। अच्छा आपको मैं एक बात और बता दूँ, इस क्वेश्चन में आपको निकालने के लिए पहले बोला गया है ए और बी, यानी आप ए और बी की वैल्यू फाइंड करो। तो बच्चों एक बात ध्यान रखना कि जब भी ये वैल्यू निकालने के लिए बोल दिए, बोल दिया जाए ना आपको, ए निकालो, बी निकालो, एक्स निकालो, जब भी बोल दिया जाए तो बस अपने आप समझ जाना कि ये फंक्शन पहले से ही कॉन्टिन्यूअस है, चाहे दिया हो चाहे ना दिया हो। पहली बात इस क्वेश्चन में तो दिया हुआ है कि हाँ भाई ये फंक्शन पहले से ही कॉन्टिन्यूअस है, और अगर आपको नहीं भी दिया है ना तो आप अपने आप अंडरस्टूड कर लेना कि हाँ जी ये पहले से ही क्या है, कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है, क्योंकि बिना कॉन्टिन्यूअस के रिजल्ट आ ही नहीं सकता। नाउ अब आर एच एल के लिए करेंगे, ठीक है। पहली बात तो इसमें ऐसे लेट करने की जरूरत है नहीं, बिना उसके भी काम चल जाएगा, लेकिन करना चाहते हो कर लो, ठीक है। When x is greater than क्या है भाई three, x is greater than three, तो भाई ग्रेटर देन जब थ्री पुट करेंगे तो क्या बनेगा नाउ, हाँ जी, limit x tend to three plus f of x, limit x tend to three plus greater than के लिए value b x plus three, b x plus three. अब आपको पता ही है फिर क्या करना है, लेट करना है x बराबर थ्री प्लस एच, फिर पुट करना है x थ्री प्लस थ्री से थ्री कट गया, h x tend to zero. Now अब क्या करोगे, limit h x tend to zero, हाँ जी थ्री सॉरी क्या बी एक्स, एक्स की जगह पे थ्री प्लस एच और प्लस में थ्री पुट कर दो limit b three plus zero plus three, तो ये तो जीरो ही हो जाएगा, जीरो प्लस थ्री थ्री होगा, थ्री बी प्लस थ्री, ठीक है। नाउ अब इक्वल टू में भी ले लो, when x equal to three, ठीक है, तो limit x tend to three f of x, limit x tend to, हाँ जी थ्री, भाई इक्वल के लिए क्या वैल्यू है, a x plus one, value put कर दो, थ्री ए प्लस वन बन जाएगी, क्या बन जाएगी, थ्री ए प्लस वन। अब क्या बोला उसने, अब देखो क्वेश्चन में क्या बोला है, इसने बोला भाई find the relationship between a and b, हाँ जी ए और बी के बीच में रिलेशन बताओ अगर ये x is equal to three पे कॉन्टिन्यूस है। नाउ अब आपको पता है एल एच एल और आर एच एल ये दोनों अलग अलग हैं, ठीक है, और दोनों भाई हम बराबर रख सकते हैं, क्यों रख सकते हैं, क्योंकि दोनों के दोनों आपस में कॉन्टिन्यूस हैं, ठीक है। तो चलिए भाई थ्री ए प्लस वन और R H L three B plus three, और ये बराबर क्यों रखा है हमने, देखो हमें ही पता है कि ये बराबर नहीं है, लेकिन रखना क्यों पड़ा, क्योंकि उसमें लिखा हुआ है कि कॉन्टिन्यूस है, और कॉन्टिन्यूस के केस में L H L R H L आपस में क्या होता है, इक्वल। अच्छा आप कहोगे कि सर आपने ये वाला ये ये, ये वाली वैल्यू क्यों यूज नहीं की, क्योंकि बच्चों ये तो मेरे पास पहले से ही आ गई है, तो दोबारा रख के कोई फायदा है नहीं। तो क्या करेंगे, थ्री बी को उठा के इधर लाएँगे, माइनस का थ्री बी, प्लस के वन को उठा के उधर लेके जाएँगे, माइनस का वन, थ्री कॉमन आएगा, ए माइनस बी, ये टू आ गया, थ्री नीचे ले जाओ, ए माइनस बी बराबर टू बाई थ्री, या ये भी नहीं करना चाहते तो आप यहीं पे कर सकते हो three a minus three b और ये टू, और यही इसका रिलेशन है, ठीक है, यही इसका रिलेशन है। करो,
तो भैया ए बी की वैल्यू।
वैल्यू नहीं पूछी ना, वैल्यू नहीं पूछी, वैल्यू जैसे वैल्यू वाला बताता हूँ कौन सा क्वेश्चन है, वैल्यू वाला क्वेश्चन है फाइंड द वैल्यू एटीन्थ, अठारहवां क्वेश्चन देखो, अठारहवें क्वेश्चन में लैम्डा की वैल्यू पूछी हुई है, तो वो बताएँगे अभी हम।
ठीक है, इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन करवाता हूँ बच्चों आपको, क्वेश्चन नंबर 18। फिर नेक्स्ट क्लास में आपको मैं ये खत्म करा दूँगा बुक से, बुक से कंटिन्यूटी खत्म हो जाएगी, ठीक है। और हद से हद एक क्लास और दे देंगे आपको, मतलब ये समझ लो इस वीक ना मैं आपका ये पूरा वीक आपका कॉन्टिन्यूस चला दूँगा मैं, ठीक है। एम एल अग्रवाल से भी चला दूँगा, एम एल अग्रवाल से भी चला दूँगा, तो बेफिक्र रहना है, कॉन्टिन्यूटी, कॉन्टिन्यूटी चला देंगे आप, आप लोगों के लिए, ठीक है। ये पूरा वीक जिसमें अगले नेक्स्ट क्लास में आपके एनसीईआरटी से खत्म हो जाएगी और उसके नेक्स्ट क्लास में आपको एम एल अग्रवाल से करा दूँगा दो चार क्वेश्चन, फिर ये खत्म हो जाएगा, फिर सिक्स चैप्टर शुरू करेंगे। इसने पूछा ही इसमें रिलेशनशिप है, ठीक है, अगर वैल्यू पूछा होता तो आ जाती अब तक वैल्यू। क्वेश्चन नंबर 18, ठीक है, हम्म, देखो जरा क्वेश्चन नंबर 18 में आपसे क्या पूछा है कि भाई आपके पास एक फंक्शन दिया गया है lambda x square minus two x if x less than and equal to zero, और अगला पूछा गया है four x plus one if x is greater than zero. तो आपको पता ही है, मुझे ज्यादा कुछ बताने की जरूरत है नहीं। L H L when x is less than zero limit x tend zero minus f of x, limit x tend to zero minus f of x कितना है बच्चों, lambda x square minus two x. तो लेट कर लेंगे, x बराबर जीरो माइनस एच, एक्स बराबर माइनस एच आ गया, पुट करो क्या x टेंड टू जीरो, तो एच भी कितना आ जाएगा जीरो। नाउ अब क्या करोगे, x की जगह पे क्या लेके जाओगे h, तो लैम्डा माइनस एच का स्क्वायर टू माइनस एच, यही बनेगा ना। तो limit h x tend to zero lambda h का square minus minus plus two h, ठीक है। अब लिमिट पुट कर दोगे तो क्या हो जाएगा लैम्डा, ठीक है, लैम्डा जीरो का square plus two into h zero, ठीक है। कुछ गड़बड़ नहीं हो रही है? हाँ वैल्यू क्या भाई, पूरा ही जीरो हो जाएगा ये, ठीक है, ये पूरा ही जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे जीरो होना चाहिए यार।
कि ग्रेटर देन में वैल्यू वन आएगी, होएगा तो जीरो ही। चलो पुट करते हैं। अब आर एच एल में देखो जरा, when x is greater than zero तो क्या होगा, limit x tend to zero plus f of x, limit x tend to zero plus, और ये क्या होगा बच्चों ग्रेटर देन के लिए फोर एक्स प्लस वन, तो लेट करेंगे x बराबर जीरो प्लस एच, तो x बराबर एच आ जाएगा, x tend to zero plus तो एच अपने आप क्या आ जाएगा zero, limit h x tend to zero four x की जगह पे h plus one, limit put करोगे जीरो प्लस वन, ये तो वन आ गया, यहाँ पे वन आ रहा है, यहाँ पे जीरो आ रहा है, ऐसे कैसे हो रहा है भाई, ये तो गड़बड़ है फिर। नाउ और आप इक्वल टू के लिए पुट करोगे तब भी जीरो आ जाएगा, तो ऐसा तो होना नहीं चाहिए, ऐसे होना नहीं चाहिए। एक मिनट बच्चों मेरे को चेक करने दो, मैं कहीं बुक में ही तो प्रिंट गलत नहीं है। हम्म, तो बच्चों देखो, अगर आप इसको देखोगे नाउ, अब एक काम करो, now when x is equal to zero, और जब बच्चों आप इज इक्वल टू जीरो वाला फंक्शन ले रहे हैं, इज इक्वल टू जीरो वाला फंक्शन ले रहे हैं, तो क्या आ रहा है, lambda x square minus two x, put करना वैल्यू जरा, जीरो का स्क्वायर टू इंटू जीरो, तो ये तो फिर भी अब भी जीरो बन रहा है। तो मतलब मैं क्या देख रहा हूं कि बच्चों अगर कोई वैल्यू निकालने के लिए मेरे पास आए तो बच्चों वैल्यू निकालने की शर्त मैंने क्या रखी है कि एल एच एल जो होना चाहिए वो आर एच एल के क्या होना चाहिए, बराबर। लेकिन बच्चों यहाँ पे तो ये बराबर आ ही नहीं रहा, L H L R H L के बराबर आ ही नहीं रहा, तो इसका मतलब यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे so L H L is not equal to R H L, so lambda has no value, lambda has no value, यानी लैम्डा की कोई वैल्यू यहाँ पर एग्जिस्ट नहीं कर पाएगी। ठीक है, यानी कि हमारे से जो लिमिट लेट की गई है वो लिमिट ही गलत है। क्या गलत है? लिमिट ही गलत है क्वेश्चन के अंदर। ठीक है, चलिए इसको नोट कर लीजिए। ठीक है, यहाँ तक मैंने 18 तक करा दिया, 18 तक के क्वेश्चन आप ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, 14, 15, 16 नहीं करना है। मैं आपको नेक्स्ट क्लास से क्वेश्चन नंबर 23 से साइन कॉस के अंदर लेके चलेंगे। ठीक है भाई, और के वाली टर्म सिखाऊँगा तो वही इंपॉर्टेंट है, इनमें से आज तक अभी तक कुछ आया नहीं है, बस बेसिक सिखाने थे इसलिए मैं सिखा रहा था। ठीक है, तो चलिए इस क्लास का अंत आज यहीं करते हैं।